नमस्कार दोस्तों आज का वीडियो हम बना रहे हैं दिखाने के लिए कि HD501 जो डिवाइस है इने जिक लेवलुक HD501 उसका डीप क्लिनिंग कैसे होता है तो एक हमने एक लिएक क्लिनिंग के उपर अल्रेडी वीडियो बनाया हुआ है जो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएग और ये हम बना रहे हैं डीप कलिग तो डीप कलिनिंग भी इकलिनिग की टरह बहुत ही आसान है तो आए समझते हैं कि क्या-क्या करना होता है तो सबसे पहले जो step है वो वही है कि आपको जो यह plug है वह unplug को निकाल देना है यहांपे जैसे मेरा plug लग लगता है तो यह plug को नि यह देखिए ऐसा एक bucket या चाहिए या आपको कोई तो ऐसा बरतन चीए जिसमें आप पानी भर सके तो यह bucket में हमने कम से कम 5-7 लीटर पानी भरा हुआ है और यह bucket के अंदर हमने यह जो एक किया है कि जो यह हमारा input रहता है जैसे मेरे पास यह भी booster pump मेरे घर पे लगा हुआ है आप सामने देख सकते हैं तो क्या होता है कि यहां से यह बालदी में से जो यह bucket है उसमें से यह पानी को खीचता है यह वाला pipe जो यह सफेदा pipe देख रहे हैं यह खीच के booster pump जो है वो छोग के डिवाइस में जाता है लेकिन अभी हम deep cleaning कर रहे है तो यह pre filter में नहीं जा रहा है और यह directly जो इनएजिक का white color का pipe है जिसमें inlet लिखा रहता है उसमें जाता है और वो इनएजिक के डिवाइस में आता है CPU में से होके plates में जाता है और वहां से यह उपर से इसमें आ तो इसमें e cleaning pouch already डाले हुए हैं तो इससे क्या होता है कि plate पर ये e cleaning powder जो है वो बार बार घुमता है और उसकी वाज़े से cleaning होता है अब इस process को जो छोटा वाला अगर pump होता है तो आपको एक घंटे तक करना पड़ता है जबकि हमारा ये booster पर थोड़ा high capacity का है तो हम इस process को करी मिनिट पकड़ के चल सकते हैं तो 40 मिनिट तक यह पानी का रोटेशन चलता रहेगा अब आगे क्या करना है वह बता देता हूं 40 मिनिट के बाद क्या होगा आप अपना यह बूस्टर पंप को यहां बंद कर देंगे और यह जो बकेट है उसमें से एक लेनिंग पाउच वाला जो पाउडर वाला पानी है उसको निकाल देंगे और साधा पानी मतलब जो घर का टैप वाटर है उसको भरेंगे और इसी प्रोसेस को 5 मिनिट दोराएंगे कुछ-कुछ लोग बोलते हैं कि पानी बहा दो तो बहा देने से पानी वेस्ट हो जाता है इससे अच्छा अगर हम 4-5 लीटर पानी इसमें भरके अगर इसको ही रोटेट करेंगे क्लीन वाटर को 5 मिनिट के लिए तो हमारा क्लीनिंग पाउडर अगर कहीं पे होगा तो वो निकल जाएगा और मैं एक्स्ट पाँच मिनिट हम साधे पानी से करेंगे उसके बाद फिर 5 मिनिट साधे पानी से करेंगे और यह प्रोसेस जो रोटेशन हो जाएगा उसके बाद हम क्या करेंगे फिर से हमारा जो यह CPU निकालके हमारा पिर से जो प्री फिल्टर है उसको लगा देंगे और यह कैप लगा देंगे और फिर plug लगा के हमारा पानी शुरू हो जाएगा और ये pipe as it is वापिस हमारे यहाँ पे inlet में लग जाएगा ये जो pipe है वो pre filter में लग जाएगा और pre filter का जो output है वहाँ पर ये इनेजिक का device लग जाएगा तो इतना simple सा ये deep cleaning है फिर से एक बार समरी बता देता हूँ चार पाउच डालने है एक लिरिंग के और पानी को ऐसा 35 से 40 मिनिट तक ये सब में ऐसा rotation होने देना है और वो हो जाने के बाद 5 मिनिट साधा पानी फिर वापिस 5 मिनिट साधा पानी और आपका deep cleaning हो जाएगा इनेजिक कंपनी recommend करती है कि ये every 6 month करना चाहिए अगर आपका पानी इट का quality अच्छा है तो आप every 6 month 9 months चा 12 months के duration में डेप cleaning कर सकते हैं और एक cleaning जो है वो every 15 दिन में करना होता है और लेकिन practically लोग every month करते हैं तो cleaning करते रहिए डिवाइस को जितना clean रखेंगे उतना ही ज्यादा हमें हमारे best kangen water का benefit मिलता रहेगा thank you दोस्तो